सुबह के आठ बज रहे हैं और चलो देखते हैं कि हमारे गाओं में आज क्या हो रहा है अरे गुडिया तुम क्या कर रही हो अच्छा अच्छा तुम नास्ता बना रही हो अच्छा तुमने बना लिया है अच्छा अच्छा तुम खाना बना रही हो अरे गुडिया आज तु पिज़ा खाने को मिला और दादी जी को भी पिज़ा खाने को मिला है और यहाँ पर चिंटू पिंटू अरे चिंटू पिंटू को भी एक टुकड़ा पिज़े का मिला है अच्छा अच्छा लगता है आज पिज़ा बनाया था गुडिया ने और सभी को उसने खाने के लिए हाए ना गुडिया आज तुमने पिजा क्यों बनाया था अरे भया क्या करें आज नास्ते में कुछ बनाने को था नहीं तो मैंने सुचा क्यों नहीं पिजा बना लिया जाए अरे बहुत बढ़िया गुडिया बहुत बढ़िया आज देखो ये सभी लोग खा कर मस्त हो जाए अरे चुटकी जिरा बताओ तो पिजा कैसा है अरे भया क्या बनाया है भावी ने पिजा तो एक नमबर है मुझे तो बहुत ही मजा आ रहा है आज तक मैंने ऐसा पिजा नहीं खाया अरे यहाँ देखो चुटकी तो तुम्हारे बहुत सारी बडाईयां कर रही है गुडिया तुम तो बहुत बढ़िया रशोई घर में काम करने लगी हो और तुम यहाँ क्या बनाई रही हो अच्छा तुम डाल बना रही हो डाल चावल बनाओगी आज खाने में है ना अरे पिजा चलो खाओ सब लोग मिलकर खाओ और यहाँ पर क्या रखा हुआ है अरे एक बड़ा वाला सेव और एक बड़ा वाला अमरूद ओहो पिजा खाने के बाद जिसको भूंक लगी रहेगी सेव और अमरूद भी खा लेगा उसके बाद डाल चावल तो बन ही रहे हैं ना और यहाँ पर गईया लोग क्या करें अरे यह देखो यह बड़ी वाली गईया चारा खा रही है और यह छोटी वाली गईया पानी पी रही है बहुत सही बहुत सही तो चलो आप लोग पिजा खाओ और हम देखते हैं कि गाओं की तरफ क्या हो रहा है अरे ये देखो दादी जी का प्यारा सा तोता अरे तोते तुम्हारे क्या हाल है भीया प्या ठीक ही है मेरे हाल आप बताओ आपके कैसे है अरे भीया तोते मेरे हाल भी ठीक ही है और यहाँ देखो चिंटू और पिंटू बहुत ही प्यार से पीजा खा रहे है और चिंटू य के दो, पपा का मुबायल दो, आरे ये लो, आरे घुड़ू ये लो, तुम्हारे बच्चे तुम्हारा फून लेकर चले जाते हैं, और वो लग फून खेलतے हैं, तुम झारा भी ध्यान नहीं देते, और यहाँ पर देखो, यह लोग पिज्जा खा करके पानी पियेंगे, औ और यह निप्ल से दूध भी पियेंगे। और यह क्या है। अच्छा अच्छा यह सान्ती मैं का रशोईगर है। ऐहाँ पढ़ाने के लिए भी रेडी है। लेकिन अभी तक उनका कोई स्टूडेंट नहीं आया है। अरे सांती मैम आपके यहां कोई स्टुडेंट क्यों नहीं आया है अरे बया क्या बताऊं पता नहीं क्यों अभी तक कोई नहीं आया है मैंने तो सभी को बोला था 9 बजे तक आ जाना अरे रुख जाओ अभी 10 मिनट और इंतिजार कर लेती हूं तब तक तो सब आ ही जाएंग हाँ हाँ सही कह रही हो सही कह रही हो जरा इंतिजार करो आते ही होंगे अरे चिंटू और पिंटू तुमने अभी खा कर खतम नहीं किया है पिजा अरे जल्दी से खा कर खतम करो समझे यहां पर देखो लगता है सभी ने खा लिया है हाँ हाँ यहां देखो सभी ने खा कर ख श्कूल भी जाना है तो बाने बाजी नहीं जल्दी से खा करके खतम कर लो और ये दादी आप दोनों ने तो खा लिया है यहाँ पर देखो दादा दादी ने तो पिज़ा खा कर खतम कर दिया है ये लो यहाँ पर देखो तरबूज रखा हुआ है तुम दोनों को और भूख लगी हो ततर बूज खा लेना ठीक है अरे यहां देखो तोते ने भी लगता है थोड़ा बहुत पिज़ा खाया है बहुत ही खुश दिखाई दे रहा है अरे चुटकी कैसा था पिज़ा अरे भई बताया तो मणिया था ना पिज़ा अरे ये कहां गया गुड़ू अरे तैयार होने के लिए वाश रूम में गए हैं अच्छा अच्छा वाश रूम में आया है गुड्डू अरे गुड्डू नहाध होकर तैयार हो रहे हूँ क्या अच्छा यहाँ पर देखो वो नहाध होकर तैयार हो रहा है उसे काम पर भी तो जाना है ठीक है ठीक है बहुत जल के लिए तैयार हो जाओ यहाँ पर बैठो अरे पिंटु तुम भी आजाओ पिंटु और चिंटु बहाने बाजी नहीं हो पाएगी स्कूल तो तुम दोनों को जाना ही पड़ेगा अरे यहाँ देखो यह दोनों आ चुके हैं गुड्या यह देखो तुम अपने बच्चों को नहला धुला कर तैयार कर दो क्योंकि इन्हें कॉलिज जाना है ना अरे आजाओ आजाओ चलो वाश्रूम में अरे यहाँ पर आजाओ तुम दोनों वाश्रूम में आजाओ अरे गुड्डु तुम नहा चुके हो क्या अच्छा अच्छा तो चलो तुम तैयार हो जाओ ठी अरे चिंटू और पिंटू शरीर गीला करके कहते हूं नहा लिया अरे बदमाशो तुम दोनों बहुत बोलने लगे हो अरे यहां देखो यह दोनों कितने तरो ताजा लग रहे हैं अरे गुडिया आजाओ आजाओ अपने बच्छों को जरा कापड़ा विपड़ा पहना दो और इनके लिए टिफिन रेडी कर दिया है कि नहीं तुमने अरे जल्दी से इनके लिए टिफिन रेडी कर दो हाँ भीया हाँ मैंने गुड़ु के लिए और उनके दोनों बच्चों चिंटु और पिंटु के लिए भी खाना रेडी कर दिया है समझे मुझे पता है कि इन पूजखा करके खतम कर दिया अरे आपको लगता है ज्यादा भूख लगी थी बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां बहुत अच्छा किया आप लोगों ने तो चलो यहाँ पर देखो चिंटू और पिंटू भी तयार हो चुके हैं और यहाँ पर गुड़ू भी तयार हो की सवारी करके अपने अपने काम पर चले जाएंगे तो चलो आजाओ तुम लोग अपने अपने सवारी पर बैठ जाओ आजाओ चिंटू और पिंटू यहाँ पर बैठो तुम चिंटू और यहाँ पर बैठो तुम पिंटू बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां अरे गु चिंटू और पिंटू तुम्हारी बस भी निकली नहीं, अरे तुक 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 त चले गया है और यहां पर देखो उसकी मम्मी उसे बाय कह रही है बहुत बढ़ियां अब तुम अकेले पढ़ गई हो ना अरे चलो ठीक है अब तुम अपने खाने पीने का इंतिजाम कर लो और यहां पर देखो यह तो लेट रही अरे तुम अच्छे से लेड़ जाओ चुट कर रहे हैं अरे शांती मैं नमस्ते नमस्ते बेटा नमस्ते यहां देखो सांती मैं क्या कर रहे हैं अच्छा अच्छा सांती मैं चिंटु अपिंटु को पढ़ा आ रही है यहां पर देखो चिंटु अपिंटु को क्या पढ़ाया जा रहे अच्छा अच्छा उनको नंबर इसके बारे में बताया जा रहा है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ओ वाउ, अरे चिंटू और पिंटू, बात ही अच्छे से पढ़ना, ठीक है, जरा भी बदमाशी नहीं, और सान्ती मैम, गाउं के सबसे बढ़ियां वाली टीचर है, वो तुम लोगों को अच्छे से पढ़ना, ठ ठीक है, चलो, तुम लोग पढ़ाई करो, हम जा रहे हैं घर पर, अरे यहां देखो, उनका सामान अभी बिखरा पढ़ा है, अरे चिंटू और पिंटू, तुम दोनों का निपल भी यहीं छूट गया है, चलो, कोई बात नहीं, तो देखो गाईस, आज की कहानी हम यहीं प बाई!